तर बीजेपी जो है अपने अभ्यान के तरीके जो है लोगों से जोड़ा रही है अब यूआ संसत जो है आज वो बठाएगे इसके अलावा अनुसूची जंजाती का जो है वो सम्मेलन किया गया जिसमें खुद डिप्टी सीम दिनेश सर्मा जी मौझूद थे हम इसे बात कर है जो पाल्टिया कर रही है वो तमाल सवाल खड़े कर रही है कि इस बार किसी भी दरीके से मुदी जी को रोकना है कितना किस तरह देखते हैं आब इसको उनकी निरासा के रूपे में देखता हूं इसको क्योंकि आज कोई भी दल जो विपक्ष का है उसमें ये हिमत नहीं ह कि इन्होंने विकास नहीं किया या इन्होंने इस मुद्दे पर विकास नहीं किया ये कहने का सहास किसी में नहीं है क्योंकि वो जब सत्ता में थे उन्होंने कुछी नहीं किया तो आज विकास के नाम पर वो घेरने के बज़ाए वो कभी जाद के नाम पर गेर रहें कभी स राजस्थान में, ये मिलकर लड़ते हैं मद्रप्रदेश में उत्रक्षंड में, जहां जहां मिलकर लड़ते हैं, ये हारते हैं, और अपकी भी चाहते हैं हम लोग की उत्तर प्रदेश में एक बार राश्टवादी ताकतों का मकाबला इन सारी मिले जूवी ताकतों के साथ म और अपकी पूरे उत्तर प्रदेश में बहुत से दले से होंगे जिनका खाता नहीं खुलेगा तो बिल्कुल ये डिप्टेशियम ने सर्माजी थे जिनका साप कहना है कि जो 2019 का जो लोगसाबा चुनाओ है वो इस बार जो है कांग्रेस के लिए मुसीबत बना होगा और रायवरी के जो सीठ है वो भी विजेपी के हाथ में होगी कैमरा पसंजीतें साथानू कुमा भार समचार लखनाओ